हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं क्लास नाइन का Vikas Assignment सेकंड सेमेस्टर का, जिसमें अपने बात करने वाले हैं Section B Chapter number five की। इसके पहले ऑलरेडी Section B के जितने भी चैप्टर थे ऑलरेडी मैंने सॉल्व करके यूट्यूब पर रख दिए, जो आपने नहीं देखा हो तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो स्टार्ट करेंगे आज का आज का वीडियो Section B का chapter number nine. Read the first question in the given figure. Figure आपके सामने दिया है। A B C is the three points on the articles A B and C with centre O such that angle B O C is equal thirty degree, B O C thirty degree and angle A O B sixty degree. If D is a point on the circle other than the triangle ABC, find the angle ADC. आपको ADC find करना है। ओके डन, चलो स्टार्ट करेंगे। मे बी डायग्राम तो आपने देख ही लिया होगा। स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन। सो पहले यहाँ पे क्या आता है, angle AOC. Angle AOC is equal to angle AOB plus angle BOC. Angle O AOB कितना दिया सिक्सटी, एंगल BOC दिया थर्टी, टोटल आएगा एंगल नाइन्टी का। एंगल AOC आपको कितना मिला नाइन्टी का, बट आपको फाइंड करना है एंगल ADC। तो two angle ADC is equal to angle AOC. Two angle ADC is equal to angle AOC. तो angle ADC as it is रखेंगे, वन हाफ हो जाएगा, डिवाइड में जाएगा टू। AOC की वैल्यू कितनी आई है नाइन्टी, डिवाइड करो बाई टू कितना मिलेगा एंगल ADC forty five. Done. देखो यहाँ पे इसका ये हाफ होगा ADC, right, तो इसका हाफ कर देंगे तो ये आपको ये मिल जाएगा। Done. Okay next question number two, read करो क्वेश्चंस को। In given figure triangle angle A B C sixty nine, A B C sixty nine and angle A C B thirty one, find the angle B D C. आपको ये फाइंड करना है। ओके देखो यार यहाँ पे बी डी सी फाइंड करना हो तो देखो यार बी एंगल पूरा दे दिया, सी पूरा दे दिया, ए फाइंड करेंगे तो जितना ए मिलेगा उतना ही होगा आपका एंगल डी, क्योंकि दोनों के दोनों जो ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल डी बी सी एक ही लाइन पे है बी सी के ऊपर, सो that's why जितना एंगल ए का मिलेगा उतना ही एंगल डी का मिलेगा। Is that clear? Okay चलो स्टार्ट करेंगे। In triangle A B C angle A B C plus angle A C B plus angle B A C is equal to 180, correct. ये कितना दिया, A B C 69, A C B 31। आपको angle B A C find करना है। So therefore angle B A C is equal to 180 minus इन दोनों का प्लस करो, कितना आता है 69 प्लस 31, 100 सामने जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो एंगल बी ए सी आपको कितना मिलेगा, 80। तो जितना आपको एंगल बी ए सी मिलेगा सेम उतना ही एंगल मिलेगा आपको B D C is equal to 80 degree. Done. Okay, next question number 3। Read the question first. In the given the figure A, B, C, D are the 4 points of the circle. AC and BD intersect at a point E such that the at angle BEC is equal to 130 and angle ECD is equal to 20. Find the angle BAC. आपको BAC find करना है। डन। ओके, सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रायंगल CDE लेने के। देखो यहाँ पे डायग्राम में ट्रायंगल क्या लेंगे, CDE, CDE में लेंगे, right. Angle BEC is a exterior angle, BEC इसका क्या हो जाएगा, एक्सटीरियर हो जाएगा, exterior angle, right. Okay, therefore angle BEC is equal to BEC is equal to angle ECD, right. ECD मतलब इन दोनों का मैं टोटल करूंगा तो मुझे ये एंगल मिलेगा। Done. Plus angle E C, ECD और EDC, right, EDC। Done यहाँ तक का। तो BEC आपको दे दिया गया है 130, एंगल ECD आपको फाइंड करना है, जबकि ECD आपको गिवन है 20 और आपको एंगल EDC find करना है। 20 सामने चला जाएगा, 130 माइनस 20, तो एंगल EDC कितना मिलेगा आपको 130 और 20 सामने चला जाएगा माइनस, तो देयरफॉर एंगल EDC कितना मिलेगा 110। तो 110 मिला EDC, वही आपका क्या हो जाएगा EDC, वही आपका BDC बनेगा। EDC is equal to angle BDC। बस EDC यहाँ से स्टार्ट किया, B से आपने थोड़े आगे से स्टार्ट किया, तो भी कितना मिलेगा 110। तो जितना आपको BDC मिलेगा उतना ही एंगल मिलेगा आपको, जितना D होगा उतना ही BAC होगा, क्योंकि दोनों का एक ही टेंजेंट, मतलब एक ही लाइन पर दोनों एंगल्स आए हुए सेम बेस के ऊपर। तो angle BAC is equal to 110। Done. Next question number 4।
सबसे पहले रीड कर लो। In the given figure ABCD is a cyclic quadrilateral in the which, which AC and BD are its diagonals. If angle DBC is equal to 55 and angle BAC is equal to 45, find angle B, BCD. देखो यार BAC मतलब ये आपको गिवन है 45, ये वाला angles, okay, and DBC ये आपको दे दिया है 55, करेक्ट। लिख लेते हैं तो angle DAB is equal to angle CAD plus angle BAC। देखो किस तरह आएगा, DAB याद रखना, एंगल DAB, तो एक बार लिखा BAC, एक बार लिखा CAD, right, okay. But CAD आपको गिवन है, कितना है CAD, कितना हो जाएगा, क्योंकि जितना एंगल ये मिलेगा उतना ही सामने का एंगल ये मिलेगा 55, और एंगल BAC तो आपको गिवन ही है, कितना है 45, दोनों का टोटल करो कितना मिलेगा, DAB 100, angle DAB कितना मिलेगा, 100 मिलेगा। ओके, अभी बात करेंगे angle DAB plus angle BCD। देखो DAB, DAB और B, BCD, correct, इन दोनों मतलब दोनों अपोजिट एंगल का टोटल कितना होता है, 180 होता है, right, okay done. So BCD आपको निकालना है तो एज इट इज रखेंगे 180, DAB की वैल्यू कितनी थी 100, 100 सामने ले जाएंगे माइनस हो जाएगा तो आंसर मिलेगा 80। Clear, okay. Next question, question number 5, read करो questions. In a circle with centre O, AB is a diameter of triangle of AB uh, diameter and ABCD is a cyclic quadrilateral. If angle ADC 140, 140 तो find angle BAC, right. देखो यार इस तरह का एक सर्कल है, करेक्ट, ये सर्कल है, ये रहेगा आपका सेंटर O, ये AB आपका डायमीटर होगा, इस तरह का साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनेगा ए बी सी और डी, इस तरह का ए सी बनेगा, और जे ये आएगा, ये दे दिया गया है 140। आपको फाइंड करना है क्या, बी ए सी, ये एंगल आपको निकालना है, राइट। ये बाजू वाला जो एंगल है ना, ये आपको फाइंड करना है, क्लियर। तो यहाँ पे लिखेंगे Angle A D C plus angle A B C, A D C plus angle A B C is equal to 180। So that A D C तो दे दिया है, तो ए बी सी कितना मिलेगा, 180 माइनस 140। तो देयरफॉर एंगल ए बी सी आपको कितना मिला, 40, right. But angle A C B ये कितना है आपका, टेंजेंट बनेगा तो 90 का हो जाएगा, करेक्ट। ये 90 का मिला, ये आपको कितने का मिला, 40 का। तो ये एंगल आप फाइंड कर ही सकते हो ना, ओके, एंगल सम प्रॉपर्टी से। सो ट्रायंगल ए बी सी में क्या लिखेंगे, angle A B C plus angle A C B plus angle C A B is equal to 180। Angle sum property. A B C कितना मिला है, 40, ए सी बी तो 90 दिया गया है, आपको बी ए सी निकालना है या तो सी ए बी लिखो, कुछ भी लिखो, बी ए सी लिख लेता हूँ। So therefore angle B A C is equal to 180 minus 90 plus 40, 130 सामने जाएगा, माइनस हो जाएगा, करेक्ट। तो देयरफॉर एंगल बी ए सी कितना मिलेगा आपको, 50। Is that clear? Okay, start करेंगे next numericals, question number 6। Read करो पहले क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 6 में क्या दिया हुआ है, two circle are intersect at two points A and B, A D and A C are the diameter to the two circles, correct. Given the figure prove that B is line on the segment D C. D C के बीच में आपको प्रूव करना है, राइट। चलो डायग्राम देख ही लिया होगा आपने। क्वेश्चन नंबर 5 6, देखो डायग्राम आपको पता है ना, तो मैं क्या करूंगा, एंगल लिखूंगा, angle A B D 90, angle A B C 90 लिख दो। D is equal to 90, angle A B C is equal to 90, correct. यहाँ तक का दोनों एंगल कितने के मिले आपको, 90 90 के मिले, दोनों का प्लस करो, right. Angle A B D plus angle A B C is equal to 90 plus 90 is equal to 180। So D B C is a line, बस यही प्रूव करना था आपको, correct. Question number 7, A B is a chord of the circle with centre O and diameter 20, A B is a 12, find the distance A B from O, correct. चलो देखो इस तरह का एक सर्कल है, सेंटर ओ दिया गया है, ए बी आपका देखो यहाँ पे डायमीटर कितना दिया गया है 20 सेंटीमीटर, रेडियस आएगा 10 सेंटीमीटर। ओके, इसके अलावा ए बी आपको दे दिया गया है इस तरह का। Okay, A B total given है 12, तो ये 6 होगा और ये 6 होगा, और आपको डायमीटर मतलब ये रेडियस हो जाएगा 10। आपको ये चीज़ फाइंड करनी है, तो कहाँ से करेंगे? पाइथागोरस इक्वेशन से। ये लिखेंगे O A square is equal to O M square plus A M square. O A मतलब 10 का स्क्वायर है, O M square as it is, A M square 6 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर 100, 6 सामने जाएगा 36, O M square. So therefore O M square is equal to 64 और ओ एम कितना मिलेगा आपको 8 centimetre. Next question, question number 8। A chord of a circle is equal to the radius of the circle. Find the angle subtended by the chord at a point on the minor arc and also at a point on the major arc. चलो इस तरह का एक इंटरफेस दिया गया आपको। मान लो एक सर्कल है, करेक्ट, सर्कल के बीच में ये आपका एक आर्क ड्रॉ कर रहे हो आप, यहाँ से इस तरह का एंगल, और ये आपका सेंटर है, यहाँ से इस तरह का मिल रहा है। और इन्होंने ये भी बता दिया है कि ये जो तीनों साइड है वो इक्वल है। यहाँ पे मैं पॉइंट लिख देता हूँ पी, राइट, ये ए बी और इसके बीच में एक एंगल यहाँ से इस तरह ड्रॉ करेंगे जिसका नाम देंगे एक्स, राइट। आपको ए एक्स बी निकालना है, ये रहेंगे Y, correct. So triangle P A B is a equilateral triangle, equilateral triangle. So therefore angle A P B कितने का होगा, 60 इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा तो ये 60 का होगा, ये भी 60 का होगा और ये भी आपका 60 का बनेगा। So therefore two angle A Y B is equal to angle A P B. So therefore angle A Y B is equal to one half, two सामने चला जाएगा, ए पी बी 60 है आपके पास, तो आंसर मिलेगा 30 का। बट आपको आंसर 30 बराबर है वो तो इसका मिला है, आपको तो ए एक्स बी निकालना है ये वाला एंगल। तो ये किस तरह करेंगे, in quadrilateral A X B Y, A X B Y, correct. So that angle X plus angle Y, opposite angle कितने के होते हैं 180 के। एंगल एक्स निकालना है, वाई तो कितना मिला है 30 सामने ले जाओ, ए वाई भी 30 मिला है, 30 सामने ले जाओ, माइनस हो जाएगा, तो एंगल एक्स आपको कितने का मिलेगा 150। Done. Okay, next start the next question, question number 9। In a cyclic quadrilateral ABCD, diagonal AC and BD intersect at P. If angle DBC is equal to 70 and angle BAC is equal to 30, find angle BCD. देखो यार, एक इस तरह का एक सर्कल है, उन्होंने बोला है क्या कि भाई एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो ड्रॉ कर देते हैं क्वाड्रिलेटरल इस तरह का, नेमिंग कर देते हैं A B C and D. इसके जो डायगोनल से A C and B D intersect कर रहे हैं पी में। ओके, सो इसका मतलब क्या हुआ, angle C A D, C A D is equal to angle D B C, ये दोनों एंगल कैसे हो जाएंगे आपके, सेम हो जाएंगे, is equal to 70 दे दिया गया, बराबर। डी बी सी दिया तो सी ए डी भी आपका 70 बन जाएगा। Okay, angle D A B is equal to angle C A D plus angle C B, uh, C A B, correct. ये आपका मिला है 70 प्लस एंगल सी ए बी या बी ए सी लिखो, टोटल कितने का होगा, बी ए सी दे दिया है 30 का, तो एंगल डी ए बी कितने का मिलेगा, टोटल 100 का मिलेगा, right. Okay, next angle D A B आपको निकालना है बी सी डी, ये पूरा D A B plus angle D A B plus angle B C D कितने के हो गए, अपोजिट एंगल 180 के हो गए, राइट। ये मिल गया टोटल 100, अपोजिट एंगल दोनों मिला के कितने के हो गए 100 के। डी ए बी मिल गया 100 प्लस एंगल बी सी डी निकालना है ना, तो 100 सामने ले जाओ, तो angle B C D is equal to 180 minus 100, so therefore angle B C D is equal to 80। Done. Okay, the next numericals question number 10। देखो क्वेश्चन नंबर 10 दिया गया है, थोड़ा रीड करना अच्छे से।
A B is a chord of a circle and with the centre P, point C is the point C is a point other than A and B as a major arc. A B angle A C B plus angle A P B 135, find the angle A C B and A P B. दोनों एंगल का टोटल दिया है, बट दोनों एंगल आपको इंडिविजुअल फाइंड करना, मतलब इतना तो पता चल गया दोनों का टोटल 135 है। तो डायग्राम जो आपने आगे ड्रॉ किया था एक सर्कल में, उसी तरह का डायग्राम है। ये हो गया आपका ए बी और ये आपका सी, यहाँ पे पी है इस तरह का, right. Okay, angle A C B is equal to one half angle A P B, ये आपको निकालना है। लिखेंगे यहाँ पे angle A C B plus angle A P B आपको गिवन है कितना, 135। But angle A C B, A C B इससे कितना गुना ज़्यादा है, 3 टाइम्स ज़्यादा है टोटल से। इन दोनों का मतलब ये 2 टाइम होगा और ये 1 टाइम, 3 टाइम्स होगा टोटल। 3 नीचे ले जाएँगे, angle A C B is equal to 45 divide by 3 जाएगा तो okay, angle A C B 45 मिला है तो 45 अगर मैं यहाँ पे भी रख दूँ फिर भी चल जाएगा, अदरवाइज मैं इसमें रखूँ फिर भी राइट आंसर आएगा। So angle A P B is equal to 2 सामने ले जाओ, 2 angle A C B, so 2 into 45 answer मिलेगा आपको 90 डिग्री का, right. Okay, the next numericals question number 11। In a circle with the center P, AB is a chord है। If the length of a radius is 17 centimeter and AB is 30 centimeter, find the distance AB from center P. Okay, question read कर लिया, डायग्राम यहाँ पे बना देता हूँ। देखो जिसका डायग्राम नहीं दिए तो उसके सबके मैंने डायग्राम आपको ड्रॉ करके बताए, और जिसका डायग्राम दिए हुए तो उसको मैंने डायग्राम आपको बना के नहीं बताया, डायरेक्टली आपको मैंने उसका न्यूमेरिकल सॉल्व करके दे दिया है। ये रहा ए बी, ये हो जाएगा आपका centre P. Okay, so total A B is equal to given है 30। अगर मैं यहाँ पे एम ड्रॉ करता हूँ तो ए एम कितना मिलेगा, वन हाफ ए बी, तो वन बाई टू इंटू थर्टी, तो आंसर कितना मिलेगा आपको 15। ये भी 15 मिला और ये भी 15, रेडियस दे दिया ए पी 17। ओके, आपको पी एम फाइंड करना है, तो फिर से एक बार पाइथागोरस इक्वेशन अप्लाई करो। कौन से, आ, कौन से अप्लाई करोगे, पाइथागोरस इक्वेशन अप्लाई करोगे।
क्या आएगा, A P square is equal to P M square plus A M square, right. P M square plus A M square, right. Okay, next आगे ए पी स्क्वायर सेवनटीन का स्क्वायर, पी एम स्क्वायर आपको फाइंड करना है जब आएगा फिफ्टीन का स्क्वायर, सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन, फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव सामने जाएगा माइनस हो जाएगा, is equal to P M square. तो therefore P M square is equal to sixty four, तो पी एम आपको कितना मिलेगा एट, राइट। पी एम कितना मिलेगा आपको eight centimetre. Is that clear? Okay, then next numerical start करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ओके, स्टार्ट करेंगे, रीड करो क्वेश्चन को पहले। In a cyclic quadrilateral ABCD, AB parallel to CD, angle B 80, then the find the remaining angle ABCD. Okay, let's start. 12. देखो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, मतलब इस तरह का एक इंटरफेस होगा आपका, A B, A B C and D. देखो ऐसा डायग्राम दे दिया गया है, एंगल बी आपको बता दिया गया एटी, इन दोनों का टोटल कितना होगा वन एटी होगा। तो लिखो angle A B C plus angle A D C is equal to one eighty, ये गिवन है एटी, तो एंगल ए डी सी कितना मिलेगा आपको वन एटी, ऐसा माइनस हो जाएगा तो ए डी सी मिलेगा वन एटी माइनस एटी, तो therefore hundred degree, right. A D C कितना मिला आपको hundred. First point clear. Okay, ये आपका हंड्रेड हुआ, तो ये दोनों कैसे एंगल हो गए, एडजेसेंट एंगल हो गए, तो इन दोनों का टोटल कितना होगा आपका, इन दोनों का टोटल कितना होगा one eighty, right. Okay clear. तो यहाँ पे भी वही इंटरफेस करेंगे कि भाई अगर ये दोनों इक्वल हो गए, अगर सामने एक एडजेसेंट एंगल है angle A B C, right, और दूसरा एंगल आएगा, क्या आएगा सामने आपका plus angle B C D is equal to one eighty. A B C eighty दे दिया गया, angle B C D find करना है, तो therefore angle B C D कितना मिलेगा हंड्रेड। तो अगर ये हंड्रेड हुआ तो सेम यही फॉर्म में डायरेक्टली लिख दो, ये कितना मिलेगा आपको eighty. Is that clear? Okay, तो यहाँ पे आपका question paper sec, sorry section B का चैप्टर नंबर नाइन फिनिश होता है, और चैप्टर टेन तो ऑलरेडी मैंने अपलोड करके यूट्यूब पर रख ही दिया था, जब आपने नहीं देखा तो वो भी देख लेना। तो यहाँ पे अपना Section B फिनिश होता है। नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे सेक्शन सी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपको यहाँ पे ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे। बाकी का स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।